अस्सलाम वालेकुम beautifuls, how are you today? Do let me know in the comment section that how are you doing today. तो आज की वीडियो को देखकर आपको अंदाज़ा तो हो गया होगा कि आज की वीडियो बहुत डिफरेंट होने वाली है। So let's start the video. कुछ अर्सा पहले मैंने अपनी एक फेलो यूट्यूबर की वीडियो में देखा जिसमें उनकी सास घर में लहसुन उगा रही थी। अब ये देखते मुझे भी जुनून चढ़ा कि why not I can do this. अब इसके लिए मुझे लहसुन चाहिए था, ये तो मुझे कंफर्म था और वो मैंने ढूंढ भी लिया, बट अब इसको उगाना कैसे था आ, इसका मुझे कोई आइडिया नहीं था, क्योंकि मेरे पास ना ही कोई बहुत बड़ा लॉन है और ना ही कोई छोटा सा Kitchen garden भी है। बस दो चार गमले हैं जिनमें मैंने बहुत सारा एलोवेरा उगाया हुआ है। एज़ you can see, ये मैंने अपने पहले भी अपनी वीडियोस में दिखाया हुआ है कि it's a very good growth. तो मैंने कहा कि यहाँ पर मैं लहसुन भी उगा सकती हूँ कि नहीं। So I call her and ask her कि कैन यू हेल्प मी कि मैं अपने घर में छोटे से गमले में किस तरह लहसुन उगाऊँ। And she was really helpful. By the way, मैंने आपको इनका नाम नहीं बताया, इनका बहुत इंटरेस्टिंग नेम है। इनके चैनल का नाम है जी Pari village vlogs. बहुत मज़े के Vlogs बनाती हैं, प्योर विलेज लाइफ आपके साथ शेयर करती हैं और ऐसे काम करती हैं जो इन्होंने भी फर्स्ट टाइम किए हैं, क्योंकि ये भी कोई विलेज में नहीं रहती थी, ये शहर से आई हैं विलेज में और यहाँ पर अपनी लाइफ को इन्होंने एडजस्ट किया है, अपने हस्बैंड और बच्चों के साथ रहते हैं। बहुत खूबसूरत है माशाल्लाह माशाल्लाह। और
सिर्फ विलेज लाइफ ही शेयर नहीं करती, she is a professional makeup artist. हाँ जी, ये एक इनका पार्लर भी है जिसमें ये ब्राइडल्स वगैरह रेडी करती हैं और एनी ब्यूटिशियन सर्विस। इनके साथ इनकी सास भी होती हैं जो अक्सर Vlogs में नज़र आती हैं, जिनके साथ इनकी मीठी मीठी नोक झोंक चलती रहती है।
वीडियो में बहुत मज़ा आता है। अच्छा चले अब आते हैं दोबारा अपने लहसुन पर कि मैंने लहसुन कैसे उगाया और मेरा लहसुन उगा भी कि नहीं उगा। हाँ, ये मैं आपको आगे चल के सब कुछ बताने वाली हूँ, so don't skip the video.
मैं आपको यहाँ पर बता दूँ कि लहसुन के कोई एक फ़ायदे नहीं, बहुत से फ़ायदे हैं। और साथ साथ ये भी बताती चलूँ कि घर में लहसुन गमले में नहीं उगता। हाँ, वो स्प्राउट हो जाएगा, उसके वो जो ग्रीन पार्ट्स हैं वो निकल आएंगे और वो इतने फ़ायदेमंद होने के साथ साथ इतने टेस्टी होते हैं कि आप घर में बहुत सारी उनको डिशेस में यूज़ कर सकते हैं। जैसे जब आप चाइनीज़ राइस बनाएं तो उसके अंदर भी आप वो ग्रीन पार्ट ऐड कर सकते हैं, दाल के ऊपर तड़का लगा सकते हैं और ऑमलेट तो इतने मज़े का बनता है ना कि क्या बताऊं। अच्छा, अब उन्होंने मुझे बताया कि आपके पास जो भी गमला है, जितनी भी जगह है, उसके अंदर आपने मिट्टी को अच्छी तरह खोद लेना है। इसको कौडी करना कहते हैं शायद पंजाबी में। तो आपने ज़मीन को इस तरह खोद कर आपने आ, सारा उसको नरम कर लेना है और उसके बाद आपने इसके अंदर जो लहसुन के जवे हैं उनको अपसाइड डाउन जो है आपने इसके अंदर दबा देना है। बहुत ज़ोर से नहीं दबाना और उनका हल्का हल्का वाइट पार्ट जो है वो नज़र आते रहना चाहिए। अब जब वो आप इस तरह इतना काम कर लेंगे तो बाकी काम आपका ख़त्म हुआ। अब आपने सिर्फ करना है जी वेट, और एज़ you can know कि सब्र का फल तो मीठा ही होता है। तो बस आपने, मैंने भी इसी तरह किया था कि इसमें मैंने लहसुन जो है वो दबा दिया था। उसके बाद मैंने इसके ऊपर दिया था जी पानी, और ज़्यादा पानी नहीं देना आपने क्योंकि गमलों में ज़्यादा पानी नहीं देते। Do always remember that under watering is much better than over watering your plants. घर में कभी आपके पास कभी गमला हो तो उसको बहुत ज़्यादा पानी मत दें। प्लांट को ख़ुद उगने की चाहत होती है, वो कहीं ना कहीं से पानी एडजस्ट कर लेता है। अनटिल अनलेस आपका मिट्टी जो है वो बिल्कुल ड्राई हो जाए तभी उस सूरत में इसको पानी का स्प्रे करते हैं, उसको डोंगों से पानी नहीं डालते। यहाँ पर मैं लहसुन उगा रही हूँ तो मैं इसके अंदर बहुत ही धीरे से पानी डालूंगी और बस ज़्यादा पानी बार बार नहीं देना। यहाँ तक तो काम बहुत आसान था जो मैंने कर लिया और फिर मैंने किया वेट, और जिसका मुझे बहुत फ़ायदा हुआ। और मैंने वाकई इसमें से जो स्प्राउट्स निकले थे वो इतने यमी थे कि बहुत मज़ा आया मुझे घर में छोटी सी kitchengardening करके। इसी तरह मैंने फिर धनिया भी उगाया, मैंने पुदीना भी लगाया, और लेकिन गमला छोटा होता है इसलिए वो ज़्यादा फैलता नहीं है और वो सिर्फ एक छोटी जगह पर ही महदूद रह जाता है। सो इंशाअल्लाह अल्लाह पाक ज़रूर घर देगा जिसमें मैं, मुझे एक छोटा सा लॉन भी होगा और मैं kitchengardening भी करूँगी जिसका मुझे बहुत शौक़ है। तो अल्लाह पाक से दुआ है, आप भी कीजिएगा मेरे हक़ में दुआ कि अल्लाह पाक मुझे इस लायक बनाए कि मेरे पास भी एक छोटा सा गार्डन हो जिसके अंदर kitchengardening करूं और बहुत सारे इसी तरह के घर में चीज़ें उगाकर उनको इस्तेमाल करने का मज़ा ही कुछ और है। अच्छा, अब इस तरह देखें मेरे हल्के हल्के स्प्राउट्स हैं वो निकलने शुरू हो गए थे और जब इस तरह एक लाइफ निकलती है ना तो बहुत खुशी होती है। इसी तरह फिर वो कुछ बड़े होते गए। अब यहाँ पर इस स्टेज में मैं इनको ट्रिम करती रहती थी और जो ऊपर के हैं वो यूज़ करके खाने में डाल लेती थी और फिर कुछ अरसे बाद और निकल आते थे और इसी तरह बहुत अरसा मेरा ये लहसुन जो है वो चलता रहा। और I hope you like my video today because I really enjoyed it. And in the end I would say thank you so much Pari for helping me all the time. और आजकल तो इनका जी congratulations for completing your watch time and mashallah your channel is being monetized. So thanks for watching guys. Allah Hafiz.